तो दोस्तो नागिन 4 के अगले एपिसोड में क्या होगा? क्या नेयन तारा वरिंदा को अपने रास्ते से हटाने में काम्याब हो पाई गी या नहीं? और वरिंदा एक इच्छादारी नागिन है यह सचाई सब के सामने आई गी या नहीं? और मानेता को अपने असली बेटी के बारे में कैसे पताचलेगा वरिंदा और देव की इतनी बद्दामी करने के बाद नयनतारा का अगला वार क्या होगा और क्या-क्या होने वाला है आने वाले एपिसोड में ये सब हम आपको इस वीडियो में बताएंगे लेकिन दोस्तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दें पाकि नागीन 4 से जुड़ी हर न्यू अपडेट आपको मिले सबसे पहले तो दोस्तो अगले एपिसोड में आपने देखा पाटी में नयंतारा ने मौका का फाइदा उठा कर वरिंदा और देव दोनों को एक कमरे में बंद कर देती है इसके बाद वहाँ पर मेडिया और सभी लोगों को बुला कर इकटा कर लेती है इसे वरिंदा और देव की काफी बदनामी देखने को मिलती है और इस बदनामी की वज़ज़ से वेसाली अपना सारा गुसा वरिंदा पर निकालती है और वरिंदा के आँखों से आसु गिरने लगते हैं लेकिन देव वरिंदा का हिरो उन आस्यों को गिरने नहीं देता है और दूसरी तरव आपको देखने को मिलेगा कि नेंतारा मौकी का फाइदा उठा कर वेशाली को कहती है कि मैं दो प्यार करने वालों के बेच में नहीं आना चाहती और तभी वेशाली एलान करती है और कहती है कि देव सिर्फ मेरा बेटा है और वो वही करेगा जो मैं कहूंगी और इसलिए मैं कह रही हूँ कि देव की साधी सिर्फ तुम से होगी और ऐसा ऐलान करते हुए वह अपना कंगन निकाल कर नेंतारा को पहना देती है और दूसरी तरफ नागरानी मानिता अपनी असली बेटी का नाम जानने के लिए काफी बेताब है तो चलिए हम आपको बताते हैं उसे कैसा पता चलेगा कि उसकी असली बेटी कोई और नहीं बलकी वरिंदा है दर असल मानिता को नेंतारा पर शाक हो जाता है कि ये मिरस से कुछ सिपा रही है इसलिए मानिता नेंतारा की हर हरकत पर नजर रखती है और जब नींतारा वरिंदा को जंगल में बुला कर अपने रास्ते से हटाने के लिए उसे मारने की कौशिश करेगी तब नागरानी मानिता वहाँ पीछा करते हुए पहुच जाती है और वरिंदा को अपने असली रूप में आते देख लेती है जिससे उसे पता चल जाता है कि वरिंदा ही मेरी असली बेटी है तो दोस्तों आने वाले एपिसोड काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दें